विद्यार्थियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद है कि आप सभी इंटरेस्ट ले रहे होंगे, क्योंकि बेटा आपके इंटरेस्ट के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। आपके पेरेंट्स के पास, आपके किसी भी टीचर के पास कोई ऐसी जादू की छड़ी नहीं है कि आपके ऊपर घुमा दी और आप उस सब्जेक्ट में इंटेलिजेंट हो गए या स्मार्ट हो गए। ऐसी कोई टैबलेट नहीं बनी है कि टीचर ने या पेरेंट्स ने आपको दे दी और आप समझदार बन गए या आप इंटेलिजेंट बन गए। ये कि सहज, मैं कहूँ कि सहज प्रक्रिया है, ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। आप कंटिन्यूटी रखिए पढ़ाई में तो आप ज़रूर अच्छे होंगे। ठीक है, तो आज एक नए टॉपिक के साथ कि इतिहास बनता कैसे है, इतिहास के स्रोत कौन-कौन से हैं, what are the sources of history. बड़ा प्रश्न नहीं कराऊंगा, छोटा को जो क्वेश्चन वही कराऊंगा, बस प्रमुख जो बातें वही समझाऊंगा, बड़ा जो क्वेश्चन है बाद में कराऊंगा। अभी तक तो जो बेसिक कंसेप्ट है कि बनता कैसे है कि इतिहास, कि जैसे चोल वंश है या संगम पीरियड है, मुगल काल है, दिल्ली सल्तनत है, मौर्य एज है या गुप्ता एज है, कि ये कैसे पता चल गया हमारे को भी श्रीगुप्त है, घटोत्कच है, चंद्रगुप्त प्रथम है, समुद्रगुप्त है और चंद्रगुप्त द्वितीय है। कि भी समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन किसने कहा, ये कैसे पता चला हमारे को, क्यों कहा, ये स्रोत कहाँ से आए? तो उस बारे में बात कर रहा हूँ कि जो सबसे जो प्रमुख जो बातें मैं आप लोगों को वो करवा रहा हूँ कि जिससे तुम्हारी बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाए।
कि बेटा एक सिंपल सी बात कि भाई हम हैं, जैसे आप हो, कि भी हम कहाँ से आए, ठीक है ना। तो हमारे जो स्रोत है पेरेंट्स हमारे, इसी प्रकार जो इतिहास है उसके भी स्रोत हैं कि उस समय के जो समकालीन लेखक रहे हैं या कोई सामान रहा है या और कोई वस्तु रही है या विदेशी यात्री हुआ आए हैं या कोई लोक धाराएं रही हैं, इतिहास को बनाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। इतिहास के स्रोत कौन कौन से, what are the sources of history, या मैं ये कहूँ कि भी इतिहास कैसे बनता है, एक मतलब है, ठीक है ना। वो तो कोई घटना घटी तब बनेगा, लेकिन उसके घटनाएं जो स्रोत होंगे वो फिर इतिहास के जो बनाने में वो सहायक होंगे, ठीक है। तो छोटा प्रश्न उसको समझा रहा हूँ बस, बड़ा नहीं समझाऊंगा, बड़ा बाद में जब लंबी क्लास चलेगी प्लस टू के बाद तब समझाऊंगा बच्चों। इतिहास के स्रोत, पहला बेटा पुरातात्विक, पहले स्रोत पुरातात्विक स्रोत, ठीक है। दूसरे साहित्य स्रोत, तीसरे विदेशी वृत्तांत, फोर्थ लोक धाराएं, लोक धाराएं। पुरातात्विक, ठीक है बेटा। इनसे इतिहास बनता है कि हमारे को मौर्य साम्राज्य के बारे में पता चला, किन चीजों से पता चला बच्चों? इनसे पता चला। हमारे को हर्षवर्धन के बारे में पता चला, इनसे पता चला। पल्लव के बारे में पता चला, इनसे पता चला। कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हरा दिया, किससे पता चला? इन्हीं स्रोतों से पता चला कि हम आदि मानव से होकर के यहां तक पहुंचे, आधुनिक काल तक, वर्तमान के। तो ये कहां से पता चला? इन्हीं बातों से पता चला, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिए। तो बेटा पुरातात्विक का मतलब है, पुरा का मतलब पुराने, और बेटा उसके साथ तत्व। तत्व का मतलब सामान या सामग्री, कोई भी सामान मान लो, सामग्री मान लो, उससे पता चला। ठीक है, पुरातात्विक, पुराना सामान, पुरानी सामग्री, उससे है। क्योंकि पुरातात्विक एक archeological जो डिपार्टमेंट है उसकी जिम्मेदारी है इनके वो करना, साइंटिफिक बेस्ड है। ठीक है, कार्बन चौदह और कार्बन बारह का एक मेजरमेंट करने का नियम है, उसके द्वारा पता चलता है कि भाई ये वस्तु है, जो सामान है वो कितना पुराना है। ठीक है, तो पुरातात्विक का मतलब ये है कि भाई जो भी पुराना सामान है हमारे, जैसे हमारे को कोई मर्द भांड मिले, हमारे को सिक्के मिले, हमारे को अभिलेख मिले, अभिलेख ये मिले, हमारे को भवन मिले कोई पुराना एटसेट्रा, ये सारे के सारे पुराने तत्वों में आएँगे बच्चों। कि हमारे को कैसे पता चला कि मौर्य साम्राज्य जो अशोक है, चंद्रगुप्त मौर्य है, उनका जो महल था वो मगध में था, क्योंकि जो उसका वर्णन किया फाहियान ने, कौटिल्य ने या मेगस्थनीज ने, उनसे पता चला हमारे को। उनने अपनी पुस्तक में साहित्य स्रोत में लिखा पुरातत्व के साथ साथ कि महल तो है पुरातात्विक, लेकिन जो ये स्रोत आए पुस्तकों से मिला, तो जिस लेखक ने लिखा ये साहित्यिक स्रोत होंगे। कि जो भी साहित्य का मतलब जो भी लिखित सामग्री हमारे पास, चाहे वो धार्मिक हो या बेटा अधार्मिक, चाहे किसी भी धर्म की हो, ठीक है ना, धार्मिक हो या अधार्मिक हो या किसी भी धर्म की हो या कोई और पुस्तक हो उस समकालीन, वो सब कुछ साहित्यिक स्रोत है। जैसे अकबर है, अबुल फजल थे, उन्होंने अकबरनामा लिखा, ठीक है, तो अकबर का जो चरित्र है उन्होंने उभारा, उनसे हमारे को पता चला कि भाई ये था सिस्टम, अकबर ऐसे राजा थे। भारत में मेगस्थनीज आए चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, तो उन्होंने जो पाटलिपुत्र में रह करके जो पुस्तक लिखी इंडिका नाम की, उससे हमारे को पता चला कि भी ऐसा महल था, ये थे, उसके जो राजा के अंगरक्षक महिलाएं होती थी, ये होते थे, वो होते थे। तो वो लिखित स्रोत है, साहित्यिक स्रोत है ये, ठीक है। उससे पता चलता है हमारे को कि भाई ये लिखित स्रोत है, जो साहित्यिक स्रोत उसमें आएंगे। साहित्य मतलब लिखित स्रोत, लिखित में चाहे धार्मिक हो चाहे अधार्मिक हो या किसी भी धर्म से संबंधित हो, हिंदू है, जैन है, बौद्ध है, सिख है, ईसाई है, पारसी है, या इनसे भी कोई हटके हो पुस्तक, ठीक है ना, उसको कहेंगे हम साहित्यिक स्रोत। तो ये चीजें इतिहास के स्रोत बनाते, इतिहास के बारे में जानकारी देते हैं, उस व्यक्ति के मामले में, उस व्यक्ति के बारे में, उस वंश के बारे में, ठीक है। विदेशी वृत्तांत कि विदेशों में भारत के बारे में क्या लिखा है या किसी भी देश के बारे में क्या लिखा है। जैसे मैंने बताया कि बच्चों मेगस्थनीज आए, फाहियान आया भारत में, हुनसांग आया भारत में, इत्सिंग भारत में आए, इब्न बतूता आए। इनसे पहले एक और आए थे जिन्हें किताबुल हिंद लिखे थे पुस्तक, वो थे एटसेट्रा। फिर मॉडर्न आधुनिक समय में जो यूरोपियन आए उनका जिक्र, चाहे रूस से आए हो, चाहे फ्रांस से, चाहे इंग्लैंड से, चाहे कहीं से भी आए हो, इत्यादि। उन्होंने भारत के बारे में जो जिक्र किया उनके बारे में, यहाँ तक कि जो सिकंदर ने आक्रमण किया भारत के ऊपर, नियारकस थे, उन्होंने भी लिखा है, प्लिनी थे, उन्होंने भी लिखा भारत के बारे में, ठीक है। तो विदेशों में जो वृत्तांत मिला लिखित, उससे मिलता है, वो इतिहास को बनाने के स्रोत हैं। अब लोक धाराएं, लोक धारा का मतलब ये कि परंपराएं, कि परंपराएं क्या है भाई, ठीक है ना, किस प्रकार के रीति रिवाज हैं। जैसे हम कहें कि दिवाली, होली, पर्दा प्रथा, पर्दा प्रथा, ठीक है बच्चों, इत्यादि ये है। अब किसी भी भारतीय से पूछ लो या हिंदू से पूछो कि भी दिवाली कब मनाई गई, शुरुआत कब हुई, वो कहीं नहीं बहुत पहले से हो रही है। नो डेट बताओ, मतलब बहुत पहले से है, हमारे पूर्वज में इस बात को मानते आए हैं, इस त्यौहार को। होली कब से? नो बहुत पहले से। नो पर्दा प्रथा कब से? नो बहुत पहले से। इस प्रकार की जो बातें कि बहुत पहले से, अब कानून चेंज हो गए, नहीं तो बाल विवाह कहे तो वो भी बहुत पहले से, ठीक है। तो ये परंपराएं हैं, ये समाज ने बनाई है, इससे भी इतिहास बनता है। इतिहास का मतलब ये रहा, इतिहास इस प्रकार बना बच्चों ये कि पर्दा प्रथा है, ये है, जाति प्रथा है, होली है, ये इस प्रकार इतिहास बना। अगर हम ये कहें कि भारतीय समाज का वर्णन करो कि भाई भूतकाल जो है गुप्तों के टाइम में या मुगलों के टाइम में या आधुनिक समय में, तो ये चीज़ें जुड़ेंगी कि भारतीय समाज जातियों में बटा हुआ है, चार वर्णों में बटा हुआ है, और जो चार वर्ण हैं आगे चल करके फिर बहुत सारी जातियों में बटे हुए हैं। ये इतिहास इस प्रकार बनता है। तो बेटा बिल्कुल सिंपल सी बात, जैसे इतिहास बताया मैंने कि भूतकाल का लिखित और क्रमबद्ध जो वर्णन है घटनाओं का, वो इतिहास कहलाता है। लेकिन इतिहास बनता कैसे है, इतिहास को बनाने के कौन-कौन से स्रोत हैं, वो स्रोत ये है कि सिंधु घाटी के बारे में हमारे को क्या पता कि कैसी थी कैसी नहीं, लेकिन हमारे को कुछ स्रोत मिले ना कि मोहनजोदाड़ो है, हड़प्पा है, कालीबंगा है, बल लोथल है, इस प्रकार जो शहर बने मिले हमारे को, ये सारे सारे पुरातात्विक स्रोत थे उनके, जो ईंटें मिली, पत्थर मिले, मनिए मिले, जो भी कुछ मिला वो बनाए। उससे हमने इमेजिन किया, एक अनुमान लगाया कि भाई ये बातें ऐसा हो सकता है, इतनी चौड़ी सड़कें हैं, इस प्रकार का स्नानागार है, इस प्रकार का अन्नागार, तो एक वेल इस्टेब्लिश्ड सिस्टम रहा होगा, एक सभ्यता अच्छी रही होगी यहाँ पे। तो ये पुरातात्विक स्रोत है जिसमें पुराना सामान हो, मर्दबांड है, सिक्के हैं, अभिलेख है, भवन है, इस प्रकार के जो चीजें हैं, ठीक है। साहित्यिक स्रोत में कि लिखित सामग्री किसी की भी धर्म की भी हो, कैसी भी हो पुस्तक, वो साहित्यिक स्रोत है। धार्मिक हो चाहे अधार्मिक हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि ये देखो कि जैसे रामायण है, कि रामायण है, महाभारत है, रामायण मान लो, तो बच्चों रामायण में उस समय का समाज कैसा था, उस समय की अर्थव्यवस्था कैसी थी, उस समय का धर्म कैसा था, उस समय की राजनीति, राजनीतिक जीवन कैसी थी, वो सब का वर्णन करता है। ठीक है ना। महिलाओं की स्थिति कैसी थी वो भी दिखाता है। जैसे महाभारत ले लें हम, तो पहली बार हमारे को ये लगता है कि नहीं, बहुपति विवाह का उदाहरण द्रौपदी है, जो पांच पांडव थे उनकी पत्नी बन के रही, तो पहली बार उदाहरण वहां से मिलता है। तो सामाजिक है, धार्मिक है, आर्थिक है, राजनीतिक है, संस्कृति, सब कुछ मिलता है उनसे। ठीक है, तो इस प्रकार जो इतिहास के जो स्रोत है वो ये है बच्चों। ठीक है, तो बिल्कुल सिंपल सी छोटी बात के छोटी छोटी बातें करके फिर समझा मैंने। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। जब बड़ा कराऊंगा इसको एक्सप्लेन करके पूरा नुमिस्मेटिक इंस्क्रिप्शन है फिर बाद में कराऊंगा। ठीक है, लेकिन जो बेसिक बात है कि इतिहास से कैसे बनता है, वो इस प्रकार के स्रोत होते तब इतिहास बनता है। ठीक है बेटा।